इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ होगा कि ना ही मतदाता अपने घर से निकले और ना ही वोट डले, लेकिन उनका सांसद जो है वो चुन लिया गया है। और ऐसा जो है गुजरात के सूरत लोकसभा सीट पर हुआ है कि ना ही लोगों ने वोट डाला और ना ही वो वोट डालने गए, लेकिन सांसद जो है उनका चुन लिया गया है। और ऐसा क्यों हुआ है, इस पूरी वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं Janhit Awaz. ऐसा पहली बार हुआ होगा कि निर्विरोध चुनाव हुए हैं और बीजेपी का जो है वो सांसद चुन लिया गया है। वो अपने आप ही सूरत लोकसभा सीट पे जीत चुका है और संसद तक पहुंच चुका है सांसद बनकर। अब देखिए किस तरीके से जो है जो मतदाता है वो वोट डालने जा ही नहीं पाया, लेकिन पहले उनका सांसद जो है वो चुन लिया गया है। और ऐसा क्यों हुआ कि किस तरीके से जो है कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशियों के नामांकन जो है वो रद्द कर दिए गए हैं, लेकिन सवाल अभी भी ये खड़ा हो रहा है उनके नामांकन रद्द क्यों किए गए और रद्द करने के बाद जो बाकी आठ उम्मीदवार बचते हैं उन्होंने अपना नामांकन वापस क्यों ले लिया गया। सवाल जो है बार बार यही खड़ा हो रहा है कि अगर उनके नामांकन रद्द कर दिए गए हैं तो उसकी वजह क्या रही होगी, हम आपको ये जरूर बताएंगे उनकी वजह क्या रही। लेकिन सवाल इसमें यह भी है कि आठ जो उम्मीदवार बचते हैं उन्होंने अपना नामांकन पत्र वापस क्यों ले लिया गया। लेकिन अगर चीजें हम आपको बताएं कि चुनाव आयोग पर कई सारे आरोप लगाए जा रहे थे, बार बार जो है विपक्ष जो है आरोप लगा रहा था कि चुनाव आयोग ढंग से काम नहीं कर रहा है और जो नामांकन जो रद्द कर दिए गए कांग्रेस पार्टी के इसमें, और वजह ये बताई जा रही है उनके रद्द करने की, नामांकन पत्र के रद्द करने की वजह ये बताई जा रही है कि जिन प्रस्तावों के हस्ताक्षर किए थे उन प्रस्तावकों को वह रिटर्निंग ऑफिसर के सामने पेश ही नहीं कर पाए, उसके बाद जो है उनका नामांकन रद्द कर दिया गया। और उसके बाद आठ लोग जो हैं, जिन आठ लोग उम्मीदवार बचते हैं उन्होंने अपना नाम वापस क्यों लिया। लेकिन इसमें और इसमें आम आदमी पार्टी जो है वो आरोप लगा रही कि उनके प्रस्तावकों को अपहरण कर लिया गया है, अगवा कर लिया गया, वो हमारे भी पहुंच से बाहर हैं। लेकिन इसमें तमाम लोग प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं कि मत मत देने का अधिकार जो है क्या वो छीन लिया गया है हमसे, क्या ये लोकतंत्र की हत्या नहीं है जहां पे मतदाता वोट ही नहीं डालने जा पाते हैं और सूरत लोकसभा सीट पर जो है भाजपा का सांसद बन जाता है। बिना वोट डाले भाजपा का सांसद बन जाना, क्या यही है लोकतंत्र, क्या यही है संविधान के हिसाब से चलने वाली सरकार जहां पे लोगों को वोट डालने का अधिकार जो है वो छीन लिया जाता है और बिना वोट डाले भाजपा का सांसद जो है वो बन जाता है। इसमें जो लोग जो है वो क्या महसूस कर रहे होंगे कि हमने तो वोट डाला ही नहीं, लेकिन गुजरात सूरत की लोकसभा सीट पर सांसद जो है वो बीजेपी का बन चुका है। और उसके बाद तमाम लोग जो है इसे प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं, तमाम बड़े नेता इस पे लिख रहे हैं कि किस तरीके से क्या यही है संविधान, क्या यही है लोकतंत्र जहां पे लोगों को वोट डालने का अधिकार छीन लिया जाता है, जहां पे कांग्रेस पार्टी के नामांकन पत्र को रद्द कर दिया जाता है और उसके बाद जो आठ उम्मीदवार बचते हैं उनका जो है नामांकन पत्र वो वापस ले लेते हैं खुद ही। मतलब क्या वजह रही होगी जो उन्होंने नामांकन पत्र वापस ले लिया। इसमें तमाम लोग जो है एक्स पे पोस्ट करके लिख रहे हैं। राहुल गांधी लिखते हैं कि तानाशाह की असली सूरत एक बार फिर देश के सामने है। जनता से अपना नेता चुनने का अधिकार छीन लेना बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान को खत्म करने की तरफ बढ़ाया एक और कदम है। मैं एक बार फिर कह रहा हूं कि ये सिर्फ सरकार बनाने का चुनाव नहीं है, ये देश को बचाने का चुनाव है, संविधान की रक्षा का चुनाव है। जहां पे पहले ही चरण में, जहां पे रिजल्ट जो है वो 4 जून को आना था और रिजल्ट पहले ही चरण में घोषित हो जाता है कि सूरत लोकसभा सीट पे जो सांसद बने हैं वो भाजपा के बने हैं। उसके बाद इस पे अजय सिंह लिखते हैं कि सूरत लोकसभा में जो हुआ वो लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक है। अब आपसे आपका वोट का अधिकार भी छीन लिया जा रहा है। ये लोकतंत्र और संविधान को बचाने का चुनाव है जिसे तानाशाह खत्म करना चाहता है। उम्मीदवार अकेला कहाँ बचा था, दूसरा उम्मीदवार नोटा भी तो था। इस कंडीशन में निर्विरोध जीत घोषित करना मतलब मतदान का अधिकार छीनना है। मतलब आप सोचिए, जहाँ पे सूरत में निर्विरोध चुनाव होते हैं, कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं होता है और इस तरीके से भाजपा जो है चुनाव लड़ रही है, कंपटीशन ही खत्म कर दे रही है कि हमारे विरोध में कोई होगा ही नहीं तो वोट किसको डालेगी जनता। तो सीधे तौर पर सीधे जो है सांसद जो है या भी कोई भी नेता हो वो सीधा भाजपा का ही बनेगा जब कॉम्पिटिटर को ही खत्म कर दिया जाएगा। इस पर जैकी यादव लिखते हैं कि सूरत में लोकसभा चुनाव के लिए कुल 11 प्रत्याशी थे, उनमें से कांग्रेस प्रत्याशी का नामांकन रद्द हो गया, कांग्रेस के वैकल्पिक उम्मीदवार का भी नामांकन निरस्त हो गया और बजे बचे 8 उम्मीदवार उन्होंने लोकतंत्र को मजबूत करते हुए अपना नामांकन वापस ले लिया। अब बीजेपी के मुकेश दलाल जी सूरत से निर्विरोध सांसद बन चुके हैं। यही वो पहले सांसद है जो लोकसभा 2024 के लिए चुने गए हैं। लोकतंत्र दिनों दिन मजबूत होता चला जा रहा है। चुनाव कराने से जनता के टैक्स का पैसा खर्च होता है, तो राष्ट्र निर्माण और देश की तरक्की हेतु कदम बढ़ाते हुए सूरत से एक बेहद ही सुखदायक खबर आई है कि निर्विरोध चुनाव होते हैं और भाजपा का सांसद जो है वो जीत जाता है और मतदाता जो है मत देने ही नहीं जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि अगर चुनाव आयोग इसी तरह से सजगता और ईमानदारी से काम करता रहा तो हमें इलेक्शन पर खर्च होने वाला ये पैसा बचाकर राष्ट्र निर्माण में योगदान दे सकेंगे। यहाँ पे तंज कसते हुए जो जैकी यादव है वो लिख रहे हैं कि किस तरीके से निर्विरोध चुनाव हो जाते हैं, लोग मत देने ही नहीं जाते हैं और जो कांग्रेस के पार्टियों का जो नामांकन वो रद्द कर दिया जाता है, 8 उम्मीदवार अपना नामांकन पत्र वापस ले लेते हैं और उसके बाद जो है निर्विरोध चुनाव से जो बीजेपी के मुकेश दलाल जो है वो सूरत की लोकसभा सीट पर जीत जाते हैं। सूरत में निर्विरोध चुने गए बीजेपी प्रत्याशी मुकेश दलाल, कांग्रेस ने कहा लोकतंत्र खतरे में। उसके बाद जो जिस तरीके से हमने आपको बताया कि आम आदमी पार्टी जो है वो आरोप लगा रही है कि उनके जो प्रस्तावक है उनको अगवा कर लिया गया, अपहरण कर लिया गया, वो हमारे भी पहुंच से बाहर हैं। तो इसमें प्रस्तावक के अपहरण का आरोप जो है कि आम आदमी पार्टी के नेता ने दावा किया है कि नीलेश कुंभानी के प्रस्तावकों का अपहरण किया गया है। आप नेता गोपाल इटा, इटालिया ने शनिवार को मीडिया से बातचीत में दावा किया था कि नीलेश के प्रस्तावों का अपहरण कर लिया गया है और उन्हें गुप्त स्थान पर ले जाया गया है। मतलब जो है नामांकन रद्द करने के लिए इस तरह की साजिश जो है वो की जा रही है। उन्होंने बताया नहीं किसने अगवा किया, क्योंकि उनके भी पहुंच से बाहर है। तो सीधे तौर पर वो बोल रहे हैं कि उनके जो प्रस्तावक है उनको अगवा कर लिया गया है। गुजरात में बीजेपी की पहली जीत, सूरत में पार्टी उम्मीदवार मुकेश दलाल निर्विरोध निर्वाचित। तो हमने आपको जिस तरीके से बताया किस तरीके से नामांकन जो है वो रद्द कर दिया जाता है और उसके बाद आम आदमी पार्टी जो है आरोप लगाती है कि उनके प्रस्तावों को अगवा कर लिया गया और उसके बाद ये पूरी खबर में यही जो है समझ आता है कि किस तरीके से लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, किस तरीके से संविधान विरोधी सरकार जो है वो वोट डालने का मौका ही नहीं दे रही है लोगों को और अपने सांसद खड़े कर दे रही है। उसके बाद जो है जिस तरीके से बताया जा रहा है कि अगर 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा दोबारा आती तो चुनाव ही नहीं होंगे, तो ये इसका सीधे तौर पर सबूत देखने को मिल रहा है सूरत लोकसभा सीट पर कि सांसद जो है भाजपा का आ जाता है, विरोध में कोई सरकार होती नहीं है। वापस जो है देखने को मिल रहा है किस तरीके से लोग जो है बोल रहे हैं कि विनाश जो किया जा रहा है, संविधान की हत्या जो की जा रही है, लोकतंत्र की हत्या जो की जा रही है, ये इसका सबूत है कि गुजरात की सूरत की लोकसभा सीट पर जो है भाजपा का सांसद खड़ा हो जाता है। लोग जो है मत देने ही नहीं जाते हैं। मतदाताओं का सोचिए उनको कैसा फील हो रहा होगा, कैसा महसूस कर रहे होंगे कि वोट डाले बिना ही सांसद जो है वो चुन लिया गया है। तो हम यही कहेंगे कि जो अपना नेता है वो वही चुनिए जो आपके हक में बात करे, महिलाओं के लिए बात करे, विकास की बात करे, शिक्षा पे बात करे, जो ना कि हिंदू मुस्लिम पे बात करे। आप इस वीडियो पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।